हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक हैं और फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने channel NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं UKPSC Assistant Accountant के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड, यानी कि जो डीवी आपका होगा उससे रिलेटेड बात इसके अंदर हम लोग करने वाले हैं कि इसके लिए क्या-क्या आपके डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आ रही थी कि किसी की डेट ऑफ बर्थ गलत हो गई है, किसी का कोई डॉक्यूमेंट नहीं बना हुआ है, तो इस वजह से बहुत सारे लोग परेशान हैं। तो ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए पहले, ताकि डीवी के टाइम पे आपको इसके लिए दिक्कत ना आए। बहुत बार यूकेपीएससी ने ऐसा भी किया है कि आपका टाइपिंग लेने से पहले डीवी करवा दिया है। बहुत सारी पोस्ट ऐसी हैं जिसमें डीवी पहले करवाया गया है और टाइपिंग उसके बाद करवाई गई है। तो इसके लिए आप लोगों को तैयार रहना है कि रिजल्ट आने के तुरंत बाद भी क्या है यहाँ पे आपके डीवी करवाया जा सकता है, ठीक है। तो उसके लिए डॉक्यूमेंट, जो जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं वो सारे डॉक्यूमेंट आपके पूरे होने चाहिए। तो वही चीज़ हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो मैंने पोल दिया है आपको, यूट्यूब पे भी पोल दिया है और टेलीग्राम चैनल पे भी पोल दिया गया है यूकेपीएससी की एक्सपेक्टेड कटऑफ को लेके, तो उस पर ज़रूर आप लोग पार्टिसिपेट करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के हमें वोट मिल पाएँ और एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो आपके लिए हम लोग बना पाएँ। तो उसके लिए चैनल के कम्युनिटी टैब को आ, आपको खोलना है, तो कम्युनिटी टैब में आपको वहाँ पे मिल जाएगा और पोल को कंडक्ट कर सकते, पार्टिसिपेट कर सकते हैं पोल में। और इसके अलावा जो Telegram Channel Link है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे दे रहा हूँ नीचे, तो वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं UKPSC Assistant Accountant के डॉक्यूमेंट से रिलेटेड बात। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारे पास में इनिशियल डॉक्यूमेंट होते हैं वो सभी को पता है। यहाँ पे जो टेंथ और ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट होते हैं, बेसिकली टेंथ एंड ट्वेल्थ की, ये तो आप सभी को पता ही है कि ये तो आपके मैंडेटरी होता ही होता है। लेकिन उसके अलावा कुछ और डॉक्यूमेंट आपको बनाने पड़ेंगे। इसके अलावा क्या-क्या डॉक्यूमेंट हैं, जैसे दूसरा ग्रेजुएशन की, ठीक है। अब ग्रेजुएशन की जो बीकॉम मांगा गया है या फिर बीबीए इसके अंदर मांगा गया है, तो बीकॉम और बीबीए की आपके पास में या तो डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। अगर डिग्री अगर इनकेस नहीं है तो प्रोविजनल डिग्री आपकी निकल जाती है, एक दिन में ही निकल जाती है प्रोविजनल डिग्री, वो आप यहाँ पे निकाल सकते हैं यूनिवर्सिटी से अपने। और इसके अलावा वो भी आपके पास बाई चांस अगर नहीं है उस केस में, तो वहाँ पे आपकी फाइनल ईयर की मार्कशीट तो आपके पास में होनी चाहिए, मतलब मार्कशीट सभी आपके पास में होनी चाहिए। लेकिन जहाँ तक मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि प्रोविजनल डिग्री ज़रूर आप लोग निकाल लेना, क्योंकि वहाँ पे अगर जो, जो अपीयरिंग वाला बंदा है तो ऑब्वियस है उसके पास प्रोविजनल होना चाहिए। और जो पुराने स्टूडेंट हैं जिन्होंने पहले पास आउट कर लिया तो उनके पास डिग्री आ ही गई होगी, क्योंकि तीन चार एक दो साल के अंदर तो आपको डिग्री आराम से मिल ही जाती है। तीसरी इसके अंदर बात करते हैं, अगर आपके पास में पीजी वगैरह का सर्टिफिकेट पीजी वगैरह का है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि आपके पास एमकॉम वगैरह है तो वो आप रख लेना। मैंडेटरी आपका बीकॉम मांगा गया था, वो ज़्यादा मैंडेटरी है आपका पहले बैचलर डिग्री जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है। और उसके बाद इसके अंदर आता है स्थायी निवास प्रमाण पत्र, यानी कि जो आपके उत्तराखंड का होने का आपका प्रूफ है यहाँ पे स्थायी निवास, तो ये स्थायी निवास प्रमाण पत्र आपका बना हुआ होना चाहिए। जिसका नहीं बना है वो लोग बना लें इस चीज़ को, ये आपके तहसील से बनेगा और वहाँ पे अब तो सारा ऑनलाइन चला जाता है, आपके सीएससी सेंटर से ये सब कुछ अप्लाई हो जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो इलेक्ट्रॉनिक साइन होके आपके तहसीलदार के द्वारा साइन किया गया होगा, ठीक है। तो ये स्थायी निवास आपका बनता है यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो अगला है आपके पास में वो यहाँ पे है एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में आपका नाम, ठीक है। तो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में अगर किसी ने नाम यहाँ पे नहीं लिखाया है, ऑल दो लास्ट पोस्ट के अंदर जो ये डिग्री जो आपकी पोस्ट कैंसिल हुई थी उसके अंदर बताया गया था कि इट इज़ नॉट मैंडेटरी, तो लेकिन अभी के टाइम पे क्योंकि डिटेल मांगी गई थी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में रजिस्ट्रेशन की, तो वो आपका हो सकता है वहाँ पे मांगा जाए, तो इसी के लिए आप अभी से उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी सीएससी सेंटर से ही अप्लाई हो जाता है, जहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट देंगे तो वहाँ से अप्लाई आप कर सकते हैं। विद इन फिफ्टीन डेज या टेन डेज या फिर फाइव डेज के अंदर भी ये आपको क्लैरिफिकेशन मिल जाता है, मतलब आपको यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट आपको प्रोवाइड हो जाएगा, मतलब मिल जाएगा। इसके अलावा नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट है आपका वो इसके अंदर ये है, जैसे आपका कास्ट सर्टिफिकेट, जिसके अंदर आपका जैसे मेन आपका आता है ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट। अब इसको लेके ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को लेके काफ़ी यहाँ पे जो कन्फ्यूजन है वो यहाँ पे है स्टूडेंट के दिमाग में कि कौन सा ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट इसके अंदर लगेगा। तो देखिए ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट वो वाला आपका यहाँ पे माना जाएगा जो आपने फॉर्म भरने के टाइम पे फिल किया था। अभी का ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट करंट का नहीं लगेगा, वो वाला सर्टिफिकेट आयोग आपसे मांगेगा जो आपने फॉर्म फिल करने के टाइम पे वहाँ पे डाला था, क्योंकि उसका सर्टिफिकेट नंबर भी आपका होगा, तो उस नंबर सर्टिफिकेट नंबर का वही सर्टिफिकेट आपका लगेगा ईडब्ल्यूएस वाला। और अगर किसी का वो सर्टिफिकेट नहीं बना हुआ है तो आप बैक डेट का सर्टिफिकेट अभी बनवा लें, क्योंकि अभी करंट का सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, क्योंकि नया फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो चुका है। फर्स्ट ऑफ अप्रैल से आपका न्यू फाइनेंशियल ईयर यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है, तो उससे अगर आपने बनाया है नए फाइनेंशियल ईयर से अगर आप बनाना चाह रहे हैं तो वो आपका एप्लीकेबल नहीं होगा, इस बात को ध्यान में रखना। लेकिन अपनी सिक्योरिटी के लिए या अपनी सेफ्टी के लिए आप नया वाला भी बना सकते हैं, लेकिन पुराना तो आपके पास मैंडेटरी होना चाहिए। ये केस पहले भी हो चुका है कि आयोग ने आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे कैंसिल कर दिया, आपके सेलेक्ट होने के बावजूद भी अगर आपके पास अप्रोप्रिएट एविडेंस या फिर डॉक्यूमेंट वहाँ पे नहीं होते हैं तो ये बैक डेट का मतलब कि आपके जब फॉर्म आए थे तो उस टाइम का ईडब्ल्यूएस आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा जो मेन मेन डॉक्यूमेंट थे वो तो ये हैं, और इसके अलावा कोई और डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट जैसे आपके जो ट्रिपल सी सर्टिफिकेट है उससे रिलेटेड, जैसे एक मिनट मैं इसको थोड़ा इरेज कर देता हूँ। हाँ, ट्रिपल सी सर्टिफिकेट वगैरह इसको आप नोट कर लिया होगा आपने। अब उसके बाद बात करते हैं कि जो Auditor के लिए जिन लोगों ने अप्लाई किया है, तो Auditor की पोस्ट के लिए आपको पता है यहाँ पे मांगा गया था, या तो आपसे मांगा गया था ट्रिपल सी सर्टिफिकेट या फिर आपसे ओ लेवल मांगा गया था।
ठीक है, ये दो सर्टिफिकेट या ये दोनों मैंडेटरी नहीं है, या तो आपके ट्रिपल सी होना चाहिए या तो ओ लेवल होना चाहिए। तो ट्रिपल सी और ओ लेवल का सर्टिफिकेट आपके पास में तब से होना चाहिए जब आपने फॉर्म फिल किया था, जब फॉर्म की डेट थी उस टाइम, उस टाइम का ये माना जाएगा। उसके बाद का अगर आप अभी अप्लाई कर रहे हैं तो ये नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो आयोग ने साफ-साफ लिखा हुआ है अपनी वेरियस एडवर्टाइजमेंट में कि जिस समय लास्ट डेट आपकी एप्लीकेशन की होती है उस डेट तक आपके पास ये इसेंशियल डॉक्यूमेंट होनी चाहिए, क्योंकि ये बेसिक क्वालिफिकेशन होती है। ठीक है, तो बेसिक क्वालिफिकेशन में आपको ये चीज़ मैंडेटरी है कि ये सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए। तो ये आपके कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट हैं जो कि आपको अभी से प्रिपेयर करने हैं। इसके अलावा बाकी के जो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट हैं, जैसे आपके S C, S T, O B C certificate हो गया, ये सारी चीज़ें तो आपकी रहेंगी ही रहेंगी। लेकिन जो ई डब्ल्यू एस है बेसिकली वो आपको पता है हर साल ये रिन्यू होता है, क्योंकि ये एक फाइनेंशियल ईयर के लिए बनता है तो आपका ये हर साल रिन्यू होता है। इसीलिए ये कन्फ्यूजन दूर करना बहुत ज़रूरी है। और बहुत सारे लोगों को लगता है कि ई डब्ल्यू एस हमारा, हाँ, बहुत सारे रूमर्स हैं कि ई डब्ल्यू एस आपका सेंट्रल का भी होता है, स्टेट का भी होता है, कौन सा आपका अप्लाई होगा। तो इसके अंदर ऐसा है जो आपके तहसील से बनता है वो वाला ई डब्ल्यू एस आपका यहाँ पे अप्लीकेबल होता है। ठीक है, तो ये वाला ई डब्ल्यू एस यहाँ पे अप्लीकेबल होगा। तो ये सारी डॉक्यूमेंट्स को आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है और सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको यहाँ पे रेडी करना है अभी से। और बाकी के कोई अगर आपके कन्फ्यूजन है या कोई आपका डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा एक्सपेक्टेड कटअप पे। तो उस पोल को सभी लोग यहाँ पे शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं ताकि वो लोग उसमें पार्टिसिपेट कर पाएँ और एक हम लोग यहाँ पे एवरेज निकल पाएँ। और उसके बेसिस पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कहाँ पे आपका सिलेक्शन हो सकता है। और इसके बाद टाइपिंग की अगर वीडियो की बात करें तो वो वीडियो मैं फिर से एक बार और बनाऊंगा, लेकिन पुरानी वीडियो मेरी पड़ी है टाइपिंग की, वो मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में पिन कर दूंगा, तो उसको भी चेकआउट कर लेना कि वहाँ पे क्या-क्या, कैसे कैसे टाइपिंग होती है, क्या-क्या इसेंशियल चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, और वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे करूँगा। अगर आप लोग बोलेंगे तो एक एक और मैं आपका फेवर यहाँ पे कर सकता हूँ कि जो ऑलरेडी सिलेक्टेड बंदे हैं उनका इंटरव्यू मैं करवा सकता हूँ। ठीक है, क्योंकि मेरे कॉन्टैक्ट में काफ़ी स्टूडेंट हैं जिनका ऑलरेडी सिलेक्शन हो चुका है UKSSC के थ्रू, और वहाँ पे असिस्टेंट अकाउंटेंट में जो काफ़ी लोग इधर क्लर्क में कर रहे हैं या असिस्टेंट अकाउंटेंट पे कर रहे हैं, तो उन लोगों का इंटर वो टाइपिंग किस तरीके से हुआ अगर आप लोगों को जानना हो तो उसके लिए हम लोग इंटरव्यू भी कंडक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग चाहेंगे तो कमेंट करके बताना नीचे, और बाकी अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही था। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.